Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम laddu gopal जी के लिए ड्रेस बनाने वाले हैं। एकदम सिंपल और आसान तरीके से बनाया हुआ है, बहुत ही आसानी से आप इसे बना सकते हैं और उतना ही ईजिली आप इसे अपने कान्हा जी को पहना भी सकते हैं। देखें, ये इस तरह से हमें यहाँ पे डालना है। इसमें मैंने पर्ल का यूज़ किया हुआ है, आप चाहें तो यूज़ करें और चाहें तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। ये देखिए, आगे से हम इस तरह से ऐसे करके पहनाएंगे और ये ड्रेस आप चार, पाँच, छः, तीन साइज के कान्हा जी को पहना सकते हैं। आपको पता ही है कि मेरे पास सभी साइज के कान्हा जी हैं, तो मैं ऐसे तुक्के से नहीं बोल रही हूँ, मैंने पहना के देखा है फिर आपको बता रही हूँ। ये देखें, ये इस तरह से इन्हें आ गई है और पीछे से हम ये डोरी बांध देंगे। बहुत ही खूबसूरत सी इसकी फिटिंग आती है और देखने में भी बहुत ही सुंदर लगती है। इस तरह की ड्रेस आप कान्हा जी को किसी भी पार्टी फंक्शन में भी पहना सकते हैं, बहुत ही अच्छी लगती है। एकदम सिंपल और आसान तरीके से आपको इसे मैंने बनाना बताया हुआ है। ये देखिए, पहना दिया। पहनाने के बाद क्या करेंगे, जो डोरी हमारी आ रही है इसे हम इस तरह से यहाँ पे अंदर डाल के हाइट कर देंगे। जब आप कान्हा जी को सिंहासन पे बैठाएंगे तो बहुत अच्छा लगेगा। देखिए, ये इस तरह से पूरा आ जाएगा और साथ में है ये मैचिंग की कैप। तो एकदम सिंपल और आसान सा तरीका है गाइस, बहुत ही आसानी से आप इसे बना सकते हैं। यहाँ पे देखें, इनके हाथ से दब के ये थोड़ी सी उठ रही है, बाकी आप देख सकते हैं कितनी अच्छी हमारी ये ड्रेस बनी हुई है। तो अभी मैंने पाँच नंबर को पहनाया है, बट ये छः नंबर और चार नंबर दोनों साइज को आ जाएगी। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो मुझे वहाँ पे भी फॉलो करिए। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है amritifashionvilla फिफ्टी, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगा। चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं हमने इसे कैसे बनाया है कान्हा जी के लिए। ये देखिए, हमने यहाँ पे दो कलर में ऊन लिया है, व्हाइट और पिंक कलर में। साथ में हमने यहाँ पे ये देखें टू एम एम में क्रोशिया हुक ली हुई है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। ये अपना वाइट कलर साइड में करते हैं और ये पिंक कलर से स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हमें यहाँ पे देखें इस तरह से एक लूप बनानी है। यहाँ पे ऐसे करके एक नॉट लगा के लूप बनाएंगे। ये हमने बनाया। अब इसमें अपने हुक को डालना है और हमें यहाँ पे देखें इस तरह से चेन बनानी है। ये हमने एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सोलह चेन बनाई। अब देखिए एक चेन हमारे हुक में है, इसके बाद हम एक और दो, दो चेन छोड़ेंगे और जो तीसरी चेन है हम इस तरह से इसमें डालेंगे और फंदे को निकाला। देखिए तीन फंदे हैं तो तीन से हमने दो और दो से हमने एक कर दिया। फिर हमने इस तरह से किया, यहाँ पे अगली चेन में डालेंगे, फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं तो तीन फंदे से दो और दो फंदे से एक कर दिया। फिर हमने इस तरह से किया, यहाँ सेम चेन में डालेंगे, फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं तो तीन से दो और दो से एक कर दिया। इसी तरह हमें यहाँ पे देखें अगली सभी चेनों में दो दो बार डबल क्रोशिया बनाना है। तीन फंदे हैं तो तीन से दो और दो से एक कर दिया। फिर हमने इस तरह से किया, यहीं सेम चेन में डालेंगे, फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, तीन से दो और दो से एक कर दिया। चलिए मैं यहाँ सभी चेन में दो दो बार डबल क्रोशिया बना लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है।
ये देखिए हमने यहाँ पे बना दिया है। अब हमें क्या करना है, यहाँ से इसे टर्न करना है और टर्न करने के बाद देखें एक और दो, दो चेन बनाई। यहाँ से ये जो ऊन आ रहा है इसे इसी में हम फंसा लेते हैं बुनते वक्त ही। अब देखिए यहाँ पे जो हमारी फर्स्ट चेन है हम इस तरह से करेंगे और यहाँ पे फर्स्ट चेन में डाल के हमने ये डबल क्रोशिया बुन दिया। ये देखिए हमने एक चेन में एक बार बुना, फिर यहाँ अगली चेन में भी हम एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे और फिर इसके बाद जो चेन आ रही है इसमें हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो देखिए ये एक हो गया और यहीं सेम चेन में हमने एक और बार बना दिया इस तरह से। ऐसे करके हमें अपना ये पूरा रो कंप्लीट करना है, दो चेन में एक एक बार और तीसरी चेन में दो बार डबल क्रोशिया। देखें ये एक बार बनाया, फिर अगली चेन में भी डाल के हमने एक बार बना लिया और जो यहाँ पे तीसरी है हमारी इसमें हम दो बार बुनेंगे। ये हमने एक बुन दिया और ये हमने दो बुन दिया और ये जो हमने ऊन पकड़ा हुआ है छोटा वाला अपना, तो देखिए ये हाइड होते चला जा रहा है, इसी में पता नहीं चलता है देख के। तो चलिए मैं इसी तरह से अपना ये पूरा रो कंप्लीट करती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे अपनी दूसरी रो कंप्लीट कर ली। अब तीसरी रो किस तरह से बुनेंगे आप ध्यान से देखें। इस तरह से हमने यहाँ एक और दो, दो चेन बनाई, ऐसे करेंगे और देखिए फर्स्ट चेन में हमने डाला, पीछे से फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, तीनों को हमें एक साथ उतार देना है। इसे हम हाफ डबल क्रोशिया बोलते हैं। एक चेन में एक बार हमने बनाया, ये देखें तीनों एक साथ उतार दिया, दूसरी चेन में भी एक बार, ये तीसरी चेन में भी एक बार, चौथी चेन में भी एक बार और पांचवी जो है इसमें देखें हम दो बार बनाएंगे, एक और यहीं सेम चेन में हमें एक और बार बना लेना है इस तरह से। इस तरह से हमें अपना ये तीसरा रो कंप्लीट करना है। चार चेन में हमें एक एक बार हाफ डबल क्रोशिया और पांचवी चेन में दो बार हाफ डबल क्रोशिया बनानी है। ये देखिए हमने यहाँ पे अपनी तीसरी रो भी कंप्लीट कर ली है। अब क्या करेंगे, यहाँ से इसे टर्न करेंगे और टर्न करने के बाद देखें इसी तरह से एक और दो, ये जो हमने दो चेन बनाई ये भी हमारा एक डबल क्रोशिया ही माना जाता है। ये देखें इस तरह से, तो यहाँ पे हमारा एक डबल क्रोशिया हो गया। अब आप ये वाली रो बहुत ध्यान से देखें, सभी चेन में मैं सिर्फ एक एक बार डबल क्रोशिया बनाऊंगी। तो एक हमारा हो गया है डबल क्रोशिया। अब पहली चेन में ये दो डबल क्रोशिया, ये हमारा तीन डबल क्रोशिया, ये चार, अगली चेन में पाँच, फिर अगले में छः और अगले में सात। हमने यहाँ पे सात डबल क्रोशिया बनाए। इस तरह से लपेटेंगे। लपेटने के बाद यहाँ देखें एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ चेन छोड़ने के बाद दसवीं चेन में डालना है और डबल क्रोशिया बुन देना है। ये हमने बुन दिया, ये देखें ये इस तरह से। अब यहाँ हमारा एक हो गया है, यहाँ पे टोटल बारह बुनना है, एक हो गया है। तो ये देखें ये दूसरा डबल क्रोशिया, ये तीसरा, सभी चेन में एक एक बार ही बनाना है। तीन हो गया, ये हमारा चार हो गया, ये पाँच हो गया, ये छः हो गया, ये सात हो गया, ये हमारा आठ हो गया, ये नौ हो गया, ये दस हो गया, ये ग्यारह हो गया और ये हमारा लास्ट बारह हो गया। अब हमें क्या करना है, इस तरह से करना है। फिर यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, नौ चेन छोड़ने के बाद अगली चेन में हम डालेंगे और ये हमने इधर एक बार डबल क्रोशिया बना लिया, ये हमारा दो बार हो गया, ये तीन बार हो गया, इधर भी हमें सात बनाना है। ये देखें, ये चार हो गया, ये पाँच हो गया, ये हमारा छः हो गया और इसके बाद ये लास्ट सात हो गया। ये इस तरह से, ये देखें यहाँ पे हमारा अब एकदम सीधा सा मिल गया हमें। हमें क्या करना है, इसे टर्न करना है। टर्न करने के बाद हमने इस तरह से दो चेन बनाई और यहाँ सभी चेन में हम इस तरह से डबल क्रोशिया बुन लेंगे एक एक बार सभी चेन में। ये देखें इस तरह से। तो चलिए बुन लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए ये हमारा इस तरह से रो कंप्लीट हो गई है। अब लास्ट है हमारी ये रो, तो लास्ट वाली हमें सिंगल क्रोशिया सी बना लेनी है एक बार। इस तरह से एक चेन बनाई, अब सभी चेन में इस तरह से एक एक बार सिंगल क्रोशिया बुन लेंगे। ये देखें, ये ऐसे करके सभी चेन में एक एक बार सिंगल क्रोशिया बुन लेना है। चलिए बुन लेती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी कि क्या करना है। ये देखिए ये हमारा हो गया है, ये हमने यहाँ पे एक रो जो है वो बुन दी है। अब हमें यहाँ, यहाँ पे अपना घेर स्टार्ट करना है। तो घेर किस तरह से स्टार्ट करेंगे, देखिए यहाँ पे हमने ऊन लिया और इसे हम टाइट खींच देंगे अब पिंक वाले को, और यहाँ वाइट कलर से हमें देखें इस तरह से एक और दो, दो चेन बनाई। ऐसे करेंगे, फर्स्ट चेन में हमने डाला, फंदे को निकाला, देखें तीन फंदे हैं, तीन से दो और दो से एक कर लिया। फिर हमने इस तरह से किया, सेम चेन में डाला और डबल क्रोशिया बना दी। फिर अगली चेन में हमें डालना है और ये देखें एक बार, और यही सेम चेन में एक और बार डबल क्रोशिया बुन देनी है। पीछे से ये देखिए हमारा ऊन हमने इसमें पकड़ लिया है, तो यहीं पे हमारा लॉक होते चला जा रहा है वाइट वाला, एक और ये दो। इस तरह से हम यहाँ सभी चेन में दो दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। चलिए बना लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे सभी चेन में दो दो बार डबल क्रोशिया बना दिया है। अब क्या करेंगे, यहाँ से इसे हम टर्न करेंगे और टर्न करने के बाद देखिए इस तरह से एक दो, दो चेन बनाई। दो चेन बनाने के बाद हम यहाँ पे इस तरह से देखें फर्स्ट चेन में हमने एक बार और सेकंड चेन में हमें दो बार डबल क्रोशिया बनानी है, एक और ये दो। इस तरह से अपना ये रो कंप्लीट करेंगे। एक चेन में एक बार और अगली चेन में दो बार डबल क्रोशिया बनाते हुए एक और ये दो। तो चलिए मैं कंप्लीट करती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे अपनी सेकेंड रो जो है वो कंप्लीट कर लिया है इस तरह से। ये देखिए अब हमें क्या करना है, इन दोनों को आपस में ज्वाइंट कर लेना है। ये यहाँ से जहाँ से हमने स्टार्ट किया था, बस यहीं पे इस तरह से ज्वाइंट करेंगे। तो ये देखिए, ये वाइट कलर के उनको यहाँ से निकाला और यहीं से इसे भी खींच लेंगे। ये हमारा यहाँ पे ज्वाइंट हो गया है। अब हमें क्या करना है, अपना पिंक कलर लगाना है। तो क्या करते हैं, इसे थोड़ा सा हम हल्का सा लंबा करते हैं, या फिर आप देखिए यहाँ से इसे नॉट लगा के कट कर लें। कट कर देंगे तो अच्छी सी फिनिशिंग आ जाएगी। तो यहाँ से एक चेन बनाई और कट कर लिया, क्योंकि अगर मैं ये वाला अपना पिंक वाला ऊन इधर से ऐसे खींच के निकालूंगी तो देखिए यहाँ से दिखेगा। तो हम अपना डिज़ाइन जो है वो थोड़ा सा इधर से स्टार्ट करेंगे। ये देखें इस तरह से स्टार्ट करेंगे। तो चलें हमें देखें किस तरह से स्टार्ट करना है अपने डिज़ाइन को। यहाँ से हम ऐसे निकालेंगे ऊन को। तो सबसे पहले तो यहाँ कहीं ऊपर से आप निकाल लें। ये इस तरह से हमने ये देखिए निकाल लिया। निकालने के बाद यहाँ पे हमने एक दो दो चेन बना ली और दो चेन बनाने के बाद अब ध्यान से आप देखिए इस तरह से किया और जो हमारी ये डबल क्रोशिया है इसमें हमने डाला, डालने के बाद निकाल लिया। निकालने के बाद हल्का सा लंबा करेंगे, फिर हमने इस तरह से किया, सेम जगह डाला, डालने के बाद निकाल लिया। ये देखिए ये इस तरह से हो गया। अब यहाँ पे ये ऐसे करके निकालेंगे, सिर्फ यहाँ पे हमारे पास दो फंदे बचेंगे, तो इन दोनों को हमें बाद में बुन लेना है। इस तरह से ये बुन गया। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे इस तरह से किया। अब देखिए ये हमारे जो अगली चेन है इसमें हम ऐसे पीछे से डालेंगे और डालने के बाद फंदे को निकाला। पीछे से हमें सिर्फ एक बार निकालना है और इस तरह से करके बुन देना है। अब देखिए फिर हम इस तरह से करेंगे और हम आगे से निकालेंगे, ये ऐसे करके एक बार निकाला, फिर हमने इस तरह से किया, सेम जगह डाला, दो बार निकाल लिया। यहाँ से इन सभी फंदों से निकालेंगे। अब ऊपर दो फंदे हो गए, इन दोनों से निकाल दिया। फिर हमने इस तरह से किया। अब देखिए यहाँ पे जो हमारी अगली है डबल क्रोशिया, वो उसमें हम पीछे की साइड से डालेंगे हुक को। ये हमने डाला, डालने के बाद फंदे को निकाला और निकालने के बाद इस तरह से इन तीन फंदों से और फिर यहाँ से निकाल दिया। एकदम सिंपल है गाइस, बहुत आसानी से आप इसे बना सकते हैं। ये देखें फिर हमें क्या करना है, इस तरह से करना है। अब यहाँ पे हमारी अगली डबल क्रोशिया ये है, तो इसमें हमने डाला, फंदे को निकाला, थोड़ा सा लंबा किया, फिर हमने इस तरह से किया, सेम जगह डाला, फंदे को निकाला, थोड़ा सा लंबा किया। ये देखें ये यही वाली फंदा हमें छोड़ना है, बाकी सभी से इस तरह से ऐसे खींच के निकाल लूँगी। ये देखें ये निकल गया। जब निकल जाएगा तो यहाँ इस फंदे से भी निकाल लेंगे। फिर हमें ऐसे करना है और यहाँ बैक पे इस तरह से डालना है। डालने के बाद फंदे को निकाला और हमने इस तरह से बुन दिया। एक बार हम फ्रंट से निकालेंगे और एक बार बैक से। जब फ्रंट से निकालेंगे तो ये चीज़ हमने एक बार की और यहीं पे सेम जगह डाल के एक बार और करेंगे। फिर इन फंदों से इस तरह से निकाला और यहाँ से निकाल दिया। और जब हम बैक से डालेंगे तो ये देखिए ये बैक वाला है, इसके बाद वाला, तो हमने ये बैक से निकाला फंदे को और ये सिर्फ हम एक बार करेंगे इस तरह से ऐसे करके। बस ऐसे ही करके हमें अपनी यहाँ पे पूरी रो बुन लेनी है। एक बार, और ये दो बार। तो चलिए मैं यहाँ पे पूरी रो सेम तरीके से बुन लेती हूँ, फिर आगे आपको बताऊँगी क्या करना है। ये देखिए हमारा इतना बन गया है, ये हमने एक राउंड कंप्लीट कर लिया है। अब यहाँ पे हम इसे ज्वाइंट कर देंगे। ये देखें, ये इस तरह से जो हमने स्टार्टिंग में चेन बनाई थी वहीं पे डाला और इस तरह से हमने इसे ज्वाइंट कर लिया। अब यहाँ पे हमें अपना वाइट कलर लगा लेना है। देखें, ये वाइट कलर में ऊन हमने अपना लिया और इसे हम लगा लेंगे यहाँ पे इस तरह से। यहाँ से निकाला, पिंक वाले को खींच के टाइट कर लेंगे। और अब हम यहाँ पे ये देखिए इस तरह से एक दो दो चेन बनाई। यहाँ पे फर्स्ट चेन में हमने डाल के एक बार डबल क्रोशिया, सेकंड चेन में भी हमने एक बार डबल क्रोशिया और जो थर्ड चेन है उसमें हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखें एक और ये दो। इसी तरह से पूरा रो कंप्लीट करेंगे। दो चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया और तीसरी चेन में दो बार डबल क्रोशिया बनाते हुए। चलिए मैं इसे कंप्लीट करती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी कि क्या करना है। ये तीसरी चेन है, इसमें हमने दो बार बना लिया। चलिए बताऊंगी, अभी देखेंगे क्या करना है हमें। ये देखिए हमने यहाँ पे अपनी ये रो जो है वो कंप्लीट कर दी है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे इसे स्लिप स्टिच की हेल्प से जोड़ देना है। ये हमने जोड़ लिया। अब अगली रो हम देखें इस तरह से एक दो, दो चेन बनाई। फर्स्ट चेन में हमने एक बार डबल क्रोशिया, सेकेंड चेन में भी हमने एक बार डबल क्रोशिया, थर्ड चेन में भी एक बार, फोर्थ चेन में भी एक बार डबल क्रोशिया और जो फिफ्थ चेन है इसमें अब हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। चार चेन में एक एक बार और पांचवी चेन में दो बार डबल क्रोशिया बनाते हुए मैं अपना ये वाला रो कंप्लीट करना है। चलिए करती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमारी रो जो है वो सेकेंड वाली कंप्लीट हो गई है। अब यहाँ से हम अपना ये पिंक कलर लगा लेंगे। जैसे हमने अभी ये वाला डिज़ाइन बनाया सेम वैसे ही हमें यहाँ पे भी बनाना है। तो देखें इस तरह से ये हमने पिंक कलर लगाना है और इसे हमने खींच के टाइट कर दिया। अब यहाँ पे हम एक दो, दो चेन बनाएंगे और दो चेन बनाने के बाद इस तरह से किया। यहाँ पे देखें अब हम ये अपने डबल क्रोशिया में डालेंगे। फंदे को निकाला एक बार, ये हमने दो बार निकाला और ये देखें ये इस तरह से बुन देना है, ये ऐसे करके। और फिर सेम तरीके से सेम वही हमारा डिज़ाइन ही बनेगा। देखें यहाँ पीछे से डालेंगे डबल क्रोशिया में, फंदे को निकाला और निकालने के बाद इसे भी हमने बुन दिया। ऐसे करके अपनी ये पूरी रो कंप्लीट करेंगे। चलिए करती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमारा यहाँ पे कंप्लीट हो गया। ये हमने यहाँ पे दो रो बुनने के बाद इसे बुन लिया है डिज़ाइन अपना। और डिज़ाइन बुनने के बाद ये हमने यहाँ पे जो रो बुनी है इसमें हमने छह फंदे में एक एक बार और सातवें फंदे में दो बार हमने डबल क्रोशिया बना के इसे कंप्लीट किया। और इसके बाद वाली जो व्हाइट कलर से रो बुनी उसमें हमने नौ फंदे में एक एक बार और दसवें फंदे में दो बार डबल क्रोशिया बना के कंप्लीट किया। फिर लास्ट में अपना ये वाला डिजाइन बना लिया। इस तरह से हमारा ये कंप्लीट हो गया है। अब देखिए मैंने यहाँ पे ये लेस ली हुई है, ये मोती की आती है ऐसे ही रोल। इसमें मैं, इससे मैंने ये पतला पतला कट किया हुआ है। ये देखिए, मैं यहाँ पे इसे चिपकाऊंगी। ये इस तरह से इसके राउंड पे हमें चिपकाना है। ये देखिए, मैंने यहाँ पे ये ग्लूगन ली हुई है, इसी की हेल्प से चिपकाऊंगी। आप इसे फैब्रिक ग्लू की हेल्प से भी चिपका सकते हैं। तो इसके राउंड पे चिपकाना है, यहाँ से यहाँ, फिर ये पूरा इस राउंड पे, फिर यहाँ से यहाँ। तो चलिए मैं वीडियो को थोड़ा फास्ट करती हूँ और हम जल्दी जल्दी से इस पर चिपका लेते हैं। ये देखिए, यहाँ पे हमारी ड्रेस जो है कंप्लीट हो गई। इसमें मैंने ये इस तरह से पर्ल लगा दी है। अब मैंने ये सिंपल सी चेन बना के डोरी बनाई हुई है, जो कि हम यहाँ ड्रेस में डालेंगे। ये इस तरह से करके ऐसे, ये देखें, यहाँ से हमें डाल देना है। ऐसे करके डालने से हमारी फिटिंग जो है वो बहुत अच्छी आती है। तो आप इसमें डायरेक्ट डोरी बना के ना और इस तरह से ही डालें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ये देखें, ये मैंने यहाँ पे सेम कलर से डाल दिया, देख के पता भी नहीं चलेगा और बाद में पे फिटिंग भी हमारी अच्छी आएगी। मैंने यहाँ पे पर्ल देखिए यहाँ पे भी लगा दी है, तो ये बहुत ही सुंदर लग रहा है। अब चले हम कैप बना लेते हैं। तो कैप के लिए यहाँ पे हमने वाइट वाले ऊन को लेना है और इसी से हम बुनना शुरू करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे एक हम लूप बनाएंगे। ये देखें, ये इस तरह से हमें लूप बनानी, जैसे हमने स्टार्टिंग में बनाई थी सेम वैसे ही ये हमने लूप बनाई। अब इसमें अपने हुक को डालना है और हुक को डालने के बाद हम यहाँ पे अपना डबल क्रोशिया बनाना शुरू करेंगे। ये देखें, ये इस तरह से एक, दो, तीन, चार, चार चेन बनाई। अब देखिए फर्स्ट चेन में अपने हुक को इस तरह से डालेंगे। डालने के बाद फंदे को यहाँ से निकालना है। ये इस तरह से हुक को यहाँ से डाल दिया, पीछे से फंदे को खींच के निकालेंगे। यहाँ पे छोटा सा सर्कल रेडी हो गया। अब एक, दो, दो चेन बनाई और इसी सर्कल में हमें यहाँ टोटल बारह बार डबल क्रोशिया बनानी है। तो जो दो चेन बनाई वो भी हमारा एक डबल क्रोशिया माना जाता है। इस तरह से यहाँ पे दो डबल क्रोशिया हो गई, ये हमारी तीसरी हो गई, ये हमारी चौथी हो गई। इस तरह से हम यहाँ टोटल बारह डबल क्रोशिया बना लेंगे। चलिए बना लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या। हमने यहाँ पे देखिए बारह डबल क्रोशिया बना दी है। अब क्या करेंगे, यहाँ पे इस तरह से इसे ज्वाइंट कर लेंगे स्टार्टिंग में ही। ये हमने ज्वाइंट कर दिया। ज्वाइंट करने के बाद हमने एक, दो, दो चेन बनाई। यहाँ पे हमने फर्स्ट चेन में डाला और एक बार डबल क्रोशिया बनाई। फिर सेकेंड चेन में एक बार बनाएँगे और जो थर्ड चेन है इसमें हमें दो बार डबल क्रोशिया बनानी है, एक और ये दो। इसी तरह से पूरा रो कंप्लीट करेंगे, दो चेन में एक एक बार और तीसरी चेन में दो बार डबल क्रोशिया बनाते हुए। ये देखिए हमारा हो गया। अब हमें क्या करना है, यहाँ सभी चेन में सिर्फ एक एक बार डबल क्रोशिया बुन लेना है। तो थर्ड रो में हमने एक चेन बनाई। अब देखिए इस तरह से सभी चेन में सिर्फ एक एक बार डबल क्रोशिया बुनेंगे। तो चलिए बुन के कंप्लीट करती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। यहाँ पे हमारी थर्ड रो भी कंप्लीट हो गई। अब फोर्थ रो हमें देखिए सभी चेन में यहाँ पे एक एक बार सिंगल क्रोशिया बनाना है, ये इस तरह से। तो चलिए मैं फोर्थ रो कंप्लीट करूंगी, उसके बाद नॉट लगा के व्हाइट कलर का ऊन कट कर लेंगे। चलिए कंप्लीट करती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमारा कंप्लीट हो गया है। चार रो हमने यहाँ बुन दी। अब हम इसे सीधा कर लेंगे और यहाँ सीधी साइड से हम यहाँ सभी चेन में अब दो दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये हमने अपना पिंक कलर ले लिया, ये हमने एक दो दो चेन बनाई, ये भी हमारा एक डबल क्रोशिया ही माना जाता है। सेम जगह डाल के इस तरह से एक बार डबल क्रोशिया बुन दिया, तो ये दो हो गया। अब इसके बाद जितनी भी चेन आएगी सभी में हम दो दो बार डबल क्रोशिया बुन के अपना ये रो कंप्लीट करेंगे और फिर नॉट लगा के कट कर देंगे। तो हमारी कैप जो है वो रेडी हो जाएगी और फिर हम इस पे भी मोती वगैरह थोड़ा सा लगा लेंगे। तो चलिए मैं यहाँ पे इसे कंप्लीट करती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमारी ड्रेस कंप्लीट ही हो गई थी, यहाँ पे हमारी कैप भी कंप्लीट हो गई, इस पे भी हमने थोड़े से मोती लगा लिए। तो चलिए अब kanhaji को पहना के दिखाती हूँ। तो ये देखिए गाइस, मैंने यहाँ पे जो पोशाक है वो पाँच नंबर के कान्हा को पहनाई हुई है, बट आप यही पोशाक चार नंबर और छः नंबर के कान्हा को भी पहना सकते हैं। तो चार पाँच छः तीन साइज को ये आ जाएगी। वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने इसे आपको पहना के दिखा दिया है, तो अगर आपने वीडियो स्किप कर दी है तो आप जाके चेक कर सकते हैं। एकदम सिंपल और आसान तरीके से आपको इसे बनाना बताया है मैंने। तो I hope video आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।